Hello superfriends, तो कैसी हमारी सुपर पब्लिक। तो आज का जो हमारा कंपैरिजन वीडियो है वो उन gaming character के ऊपर है जिन्हें अभी तक किसी ने भी डिफीट नहीं किया है। तो एक तरफ है jin kazama एंड उसी के ओपोनेंट पे है kratos the god of war. तो इस कंपैरिजन में हम देखेंगे इनकी पावर्स, एबिलिटीज़ एंड देन देखेंगे कि इन दोनों के कंपेयर में कौन ज़्यादा पावरफुल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सुपर कंपैरिजन वीडियो को। सबसे पहले बात करते हैं jin kazama की। तो ये jin kazama एंड काज़ुया माशिमा का बेटा है। और बात करें इसकी पावर एंड एबिलिटीज़ की तो ये मार्शल आर्ट में एक्सपर्ट है, जिनको थ्री स्टाइल्स के मार्शल आर्ट आते हैं। Number first Kazama style, Mashima style and traditional karate. And बात करें kazama स्टाइल की तो ये सेल्फ डिफेंस फाइटिंग स्टाइल है जो कि उसे उसकी मदर jin kazama ने सिखाया था। एंड इसके अंदर आता है Kazama style five hit combo. And बात करें नंबर सेकंड माशिमा स्टाइल की तो इसके जो फाउंडर थे वो थे जिन पाची माशिमा। एंड ये फाइटिंग स्टाइल जिनको उसके ग्रैंडफादर हिहाची ने सिखाया था। एंड इसके अंदर आता है dragon uppercut, electric wind god fist, demon back hand spin. And बात करें नंबर थर्ड ट्रेडिशनल कराटे की तो ये स्टाइल डोजो इंस्ट्रक्टर ने जिनको सिखाया था। एंड इसके अंदर आते हैं round right hand punch, savage sword, spinning flare kick, ten hit combo. और बात करें इसकी बाकी पावर्स की तो ये इलेक्ट्रिसिटी को मैनिपुलेट कर सकता है, फायर को मैनिपुलेट कर सकता है, रीजनरेटिव हीलिंग फैक्टर रखता है, फोर्स फील्ड क्रिएट कर सकता है अपने आसपास जिससे कि उसको डैमेज से प्रोटेक्शन मिलती है। देन डेविलिक जीन की पावर रखता है, यानी कि ये डेमनिक पावर्स यूज़ कर सकता है बिना अपने डेविल फॉर्म में ट्रांसफ़र होए, लाइक जैसे कि वो, अ, लेज़र बीम्स शूट कर सकता है। देन ये अपने पास माइंड कंट्रोल रेजिस्टेंस एबिलिटी रखता है, यानी कि अगर इसके माइंड को कोई कंट्रोल करने का ट्राई करेगा तो ये उससे रेजिस्टेंस यानी कि उससे वो परे है, इसके माइंड को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता है। तो अभी बात करते हैं हम इसके अल्टरनेट फॉर्म यानी कि डेविल जिन की। तो डेविल जिन में ट्रांसफ़र होते ही उसकी जितनी भी पावर्स होती है उन सब में एक अलग ही बूस्ट लग जाता है। साथ ही उसकी जितनी भी बेस पावर्स होती है उनमें और भी पावर्स ऐड हो जाती है, जैसे कि उसके पास आ जाती है फ्लाइट की एबिलिटी। डेविल फॉर्म में ट्रांसफ़र होते ही उसके बड़े-बड़े दो विंग्स आ जाते हैं, साथ ही वो हाइपरसोनिक स्पीड से उड़ने की एबिलिटी रखता है। देन उसके पास आ जाती है लेज़र बीम प्रोजेक्शन की एबिलिटी, बट ये तो हमें उसके बेस फॉर्म में भी देखने को मिलती है, बट डेविल फॉर्म में आते ही ये बहुत बहुत ज़्यादा फास्ट एंड पावरफुल हो जाती है। देन इसके पास आ जाती है teleportation power, telekinesis power, energy absorption, soul detection, यानी कि ये किसी की भी साउल को डिटेक्ट कर सकता है। पेनिट्रेटिंग फिस्ट, हिसोयू, यानी कि इसमें उसके विंग्स उड़ने के साथ साथ अटैक्स भी करते हैं।
समसोरा ये एक लॉन्चर है जिसकी यूज़ वो डिफरेंट फ्लाइंग अटैक्स के लिए करता है। साथ ही लेज़र कैनन जिसमें कि वो अपने ओपोनेंट को थ्री हिट पंच कॉम्बो मारता है। साथ ही devil beam, devil laser cannon abilities and super human strength, durability, reflexes, agility, stamina. और बात करें इसकी सुपर स्ट्रेंथ की तो इसने अपने ग्रेट ग्रैंड फादर जिन पाची माशिमा को डिफीट करके उसकी सारी पावर्स को एब्जॉर्ब कर लिया था एंड उसने एज़ेज़िल को अपने सिर्फ एक शॉट में ही मार दिया था बिना अपने डेविल फॉर्म में ट्रांसफ़र हुए। एंड उसने मल्टीपल हेहाची क्लोन्स को डिफीट किया है and over powered ogre true form को भी डिफीट किया है, जो कि one of the most powerful character था टेकन का। और बात करें उसकी स्पीड की तो वो अपने डेविल फॉर्म में आते ही हाइपरसोनिक स्पीड से फ्लाई करने की एबिलिटी रखता है। इवन वो इसी फॉर्म में इसी स्पीड से स्पेस में भी मूव करने की एबिलिटी रखता है एंड वो इतना ज़्यादा फास्ट है कि वो एक बुलेट को अपने दांतों से पकड़ सकता है। एंड बात करें उसके ड्यूरेबिलिटी की तो उसने सब मशीन गन के शॉट्स को सर्वाइव किया है, उसने हेहाची के पावरफुल शॉट्स को सर्वाइव किया है एंड उसके फोर्स फील्ड ने एजेजिल के पावरफुल अटैक्स को ब्लॉक किया है। तो यार यहाँ मैं बता दूँ कि Azazel one of the most powerful villain था जिसको एक सिंगल हिट देना ही बहुत डिफ़िकल्ट था, तो जिन ने उसे अपने सिर्फ एक शॉट में ही मार दिया था। साथ ही उसके अंदर उसकी माँ का खून है जिसकी वजह से उसे साउल डैमेजिंग अटैक से प्रोटेक्शन मिलती है एंड एक बार उसे अर्थ के ऑर्बिट तक फेंक दिया था बट फिर भी उसे कुछ नहीं हुआ था। तो यार अपने डेविल फॉर्म में ट्रांसफ़र होते ही जिन एक अलग ही पावर्स को कंटेन कर लेता है बट फिर भी उन सारी पावर्स में उसका कंट्रोल बना रहता है। बट अगर वो अपने पावर्स में अपना कंट्रोल खो देता है तो फिर भाई उसके फ्रंट में चाहे कोई भी हो, मतलब कोई भी, वो उसको फाड़ के मार डालेगा, चाहे वो कितना ही ज़्यादा पावरफुल क्यों ना हो। तो यार इसी के साथ अभी चलते हैं इसी के opponent Kratos the god of war की तरफ। सो kratos एक नेचुरली बोर्न डेमीगॉड है बिकॉज उसके फादर ज़ीउस है, तो उसको ये सारी पावर्स एबिलिटीज़ विरासत के रूप में मिली है। kratos अननोन लेवल की सुपर स्ट्रेंथ पजेस करता है। उसकी पावर एंड स्ट्रेंथ सिचुएशन के हिसाब से बढ़ती और घटती रहती है। अपनी इसी खासियत की वजह से उसने बड़े-बड़े मॉन्स्टर्स को हराया है। kratos की ड्यूरेबिलिटी इतनी ज़बरदस्त है कि वो उन सिचुएशंस को सर्वाइव कर चुका है जिनमें एक नॉर्मल ह्यूमन मर जाएगा, जैसे कि बड़े-बड़े ब्लास्ट को सर्वाइव करना, हज़ारों फीट से नीचे गिरकर उनको भी सर्वाइव कर जाना। देन kratos के पास ऐसी एबिलिटी है कि वो आने वाले डेंजर को पहले ही सेंस करके उन पे क्विक फास्ट रिएक्ट कर सकता है।
एंड नॉर्मली कंडीशंस पे वो एक ओलंपिक एथलीट की स्पीड रखता है, बट जब उसके पास बूट ऑफ हेर्मस होते हैं उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाती है। देन उसके पास है सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ। इनफैक्ट हमने तो kratos को कभी थका हुआ देखा ही नहीं है। kratos वेपन्स का एक मास्टर भी है, वो किसी भी तरह के हथियार को फर्स्ट टाइम लेकर ही उन्हें इस तरह यूज़ करता है जैसे वो उन सारे वेपन्स का मास्टर हो। साथ ही वो युद्ध कला में पूरी तरह निपुण है, वो अपने ऑलमोस्ट सभी बैटल्स को विन करता है। वो एक कैपेबल मैजिक यूज़र भी है एंड एरिस को डिफीट करने के बाद वो नया गॉड ऑफ वार बन गया था। एंड उसके पास आ गई थी साइज़ को ग्रो करने की एबिलिटी एंड उसके पास अपनी सबसे बड़ी पावर थी विल पावर। तो यार अगर वो ठान ले कि उसको इस बंदे को हराना है तो मतलब चाहे हराना ही हराना है, फिर चाहे कोई भी सिचुएशन उसके आगे खड़ी क्यों ना हो जाए। एंड अपनी इसी पावर की मदद से उसने सभी गॉड्स को हराया है, इवन उसने ज़्यूस को भी हरा दिया है। तो अभी बात करते हैं उसके कुछ पावरफुल वेपन्स की जिन्हें कि वो अपनी बैटल में यूज़ करता है एंड वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती है। Number one, blade of Kratos. Blade of Kratos पर kratos का पूरा कंट्रोल है एंड ये ब्लेड फ्लेम को एमिट करती है एंड एक्सप्लोजन्स कर सकती है। एंड अगली जो है उसका नाम है ब्लेड ऑफ आर्टेमिस। ये ब्लेड एनर्जी से भरी पड़ी है एंड ग्लो चमकती रहती है। और जो अगली ब्लेड है उसका नाम है the blade of God. Kratos ने इस ब्लेड का यूज़ माइटी गॉड को हराने के लिए और अल्टीमेटली उन्हें मारने के लिए यूज़ किया था। एंड अगला जो वेपन है उसका नाम है द गॉन्टलेट ऑफ ज़्यूस। ये kratos के पंचेज स्ट्रेंथ को एम्पलीफाई कर देती है एंड इलेक्ट्रिसिटी एमिट करती है। देन अगला जो है उसका नाम है बारबेरियन हैमर। ये हैमर थोड़ा स्लो है बट काफ़ी ज़्यादा पावरफुल वेव्स को एमिट करता है। देन अगला जो है उसका नाम है स्पेयर ऑफ डेस्टिनी। इस मैजिकल स्पेयर को पर्पल क्रिस्टल में कोट किया गया है जो कि अपनी लेंथ को एक्सटेंड कर सकती है एंड ये अपने एनिमीज़ को लिविंग बॉम्ब में कन्वर्ट टर्न कर सकती है। देन अगला जो वेपन है उसका नाम है क्लोज ऑफ हेडिस। इसकी हेल्प से kratos डेथ सोल को बुला सकता है एंड उन्हें अपने हुक्म चला सकता है। देन अगला जो वेपन है उसका नाम है नेमियन केस्टस। ये एक पेयर है लॉन हेड गॉन्टलेट्स का जिसका ओनर खुद हरक्यूलिस था एंड ये शॉक वेव्स क्रिएट कर सकता है एंड किसी भी चीज़ को बहुत आराम से डिस्ट्रॉय कर सकता है। एंड अगला जो वेपन है उसका नाम है नेमेसिस विप्स। तो ये जो वेपन है ये बहुत ही पावरफुल वेपन है। देन इससे अगला जो वेपन आता है वो है blade of Olympus. Blade of Olympus को खुद क्रिएट किया था ज़्यूस ने एंड ये वेपन ब्लू एनर्जी ग्लो करता है एंड ये अपने सिर्फ एक अटैक से पूरी की पूरी आर्मी को डिस्ट्रॉय करने की एबिलिटी रखता है। सो, अभी बात कर लेते हैं उसकी मैजिक्स की। तो नंबर वन पे आता है पोसाइडन्स रेज। इसकी हेल्प से वो अपने ओपोनेंट को बिजली की पावरफुल अटैक से वेपोराइज कर सकता है। देन अगला जो है उसका नाम है मेड्यूसास गेज एंड इसकी हेल्प से kratos अपने ओपोनेंट को सॉलिड स्टोन में टर्न कर सकता है। देन अगला जो है उसका नाम है ज़्यूस फरी। इसकी हेल्प से वो लाइटनिंग ब्लास्ट कर सकता है एंड दूर से ही अपने एनिमीज़ पर थंडर बोल्ट अटैक्स भी कर सकता है। देन अगला जो है उसका नाम है आर्मी ऑफ हेडिस। इसकी हेल्प से वो वॉरियर साउथ को बुला सकता है अपने एनिमीज़ को कुछ सेकंड्स में डिस्ट्रॉय करने के लिए। एंड अगला जो है उसका नाम है रेज ऑफ द गॉड्स। इसकी हेल्प से वो अपनी सारी पावर्स को गॉड लाइक कर सकता है बट सिर्फ थोड़े टाइम के लिए। देन अगला जो है उसका नाम है टाइफन्स बैन। इसकी हेल्प से वो छोटे छोटे टोर्नेडोज क्रिएट कर सकता है एंड फायर ब्लास्ट कर सकता है। देन अगला जो है उसका नाम है कोरोनोस रेज। इसकी हेल्प से वो अपने आसपास इलेक्ट्रिसिटी एक्सप्लोड करा सकता है। एंड अगला जो है उसका नाम है एटलस क्वैक। इसकी हेल्प से वो शॉक वेव्स को डेब्राइज कर सकता है ऑल डायरेक्शंस में। देन अगला जो है उसका नाम है रेज ऑफ द टाइटन्स। इसकी हेल्प से वो अपनी स्पीड ड्यूरेबिलिटी को इंक्रीज कर सकता है, फायर पे अपना कंट्रोल बना सकता है। देन अगला जो है उसका नाम है इफ्रित। इसकी हेल्प से वो फायर डीमन इफ्रित को बुला सकता है एंड उसको कंट्रोल करने के बाद अपने एनिमीज़ को कुछ सेकंड्स में बर्न जला सकता है। एंड अगला जो है उसका नाम है लाइट ऑफ डाउन। इसके हेल्प से Kratos orbs of light and force को क्रिएट करके अपने एनिमीज़ पर एक अटैक कर सकता है जो कि बहुत ही पावरफुल अटैक होता है। देन अगला जो है उसका नाम है क्रोन्स व्रेथ। इसकी हेल्प से kratos एक ग्रीन फ्लेम ब्लास्ट करवाता है एंड जो भी इसके अंडर या फिर इसको टच कर लेता है वो स्लोली स्लोली मर जाता है। एंड अगला जो है वो है आर्मी ऑफ स्पार्टा। वो अपने स्पार्टन कमांडर्स की स्पिरिट को बुला सकता है, उन पे कमांड कर सकता है एंड अपने एनिमीज़ को सिर्फ कुछ सेकंड्स में डिस्ट्रॉय भी कर सकता है। देन जो अगला आता है उसका नाम है साउल समन। इसमें क्लोन्स ऑफ हेडिस की पावर से kratos वेरियस एथरल बीस्ट को बुलाकर अपने एनिमीज़ पर उनका अटैक करवा सकता है। देन जो अगला है उसका नाम है सन शील्ड, जिसकी मदद से वो एनर्जी अटैक्स को ब्लॉक कर सकता है। देन kratos अपने डुप्लीकेट कॉपीज़ क्रिएट कर सकता है जो कि उसी की तरह बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। एलिमेंट को मैनिपुलेट कर सकता है, फ्लाइट उड़ने की पावर रखता है, इल्यूजन कास्टिंग कर सकता है, pyrokinesis, intangibility, mind control powers कर सकता है एंड पूरी तरह ओमनी साइंस है, यानी कि सब कुछ जानता है। Then telepathy and teleportation power रखता है, एनिमल मैनिपुलेशन कर सकता है एंड इमोर्टेलिटी की पावर रखता है। जी हाँ, वो पूरी तरह अमर है। And power absorption and soul manipulation and इन सब से बढ़ के उसके पास है स्पार्टन रेज। इसमें वो इतना ज़्यादा पावरफुल हो जाता है कि वो डैमेज देता ज़्यादा है और लेता कम है, फिर चाहे उसके आगे भाई कोई भी क्यों ना हो, मतलब कोई भी क्यों ना हो, मतलब उसको फाड़ के रख देगा वो इस रेज में। सो, अभी मैंने आपको इनकी पावर्स एंड एबिलिटीज़ तो बता ही दी है, तो अभी देखते हैं कि इन दोनों की बैटल में कौन ज़्यादा पावरफुल रहने वाला है एंड कौन विन करने वाला है। तो अगर बैटल Jin base form versus Kratos without Spartan rage होती है तो नॉर्मली kratos ही जीतने वाला है, बिकॉज विदाउट स्पार्टन रेज भी उसके पास ऐसी एबिलिटीज़ है जिनसे कि वो आराम से जिन को हरा देगा। और अगर battle devil Jin versus Kratos with Spartan rage होती है तब भी नॉर्मली kratos ही जीतने वाला है, बिकॉज kratos के पास मैजिकल पावर्स, स्पार्टन रेज और भी ऐसी ऐसी पावर्स आ जाएगी जिनसे कि वो जिन को आराम से हरा देगा, भले ही उसका चाहे डेविल फॉर्म क्यों ना आ जाए फिर भी वो उसको फाड़ के रख देगा। मतलब बहुत ज़्यादा पावरफुल है यार kratos। ये तो सिर्फ मेरा ओपिनियन था एंड जहाँ तक मैंने उसकी पावर्स कंपेयर की है तो ये मेरा ओपिनियन था कि kratos जीत जाएगा। बट आप लोगों को क्या लगता है, आप लोग अपना ओपिनियन मुझे कमेंट में बताओ। एंड कैसी लगी वीडियो, अच्छी लगी तो इसको लाइक करो। और मैं जानता हूँ बहुत लंबी हो गई है वीडियो, इसलिए thanks for watching and channel पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो चैनल।